तो amigos good morning welcome back to the new video तो friends आज की जो video है वो long video अपने इस दो handfeeding chicks के उपर होने वाली है यह दो chicks हमने handfeeding करके बड़े किये हैं और हमने जिस age से handfeeding करना लगबग इस age के बड़ थे जब इनको हमने handfeeding करना start किया था इस एस से इस तक की पूरी जर्णी में आज आपके वीडियो में बताने वाला हूँ बेसिकली जब ये पंदरा दिन के थे तब मैं इन दोनों को लेकर के गया था और ये वाले बच्चे इस वाले पेर के हैं आप देख सकते इसमें का एक चिक्स ये बैठा हुआ है जो पीछे साइड बैठा हुआ है वो चिक्स है और बाकी ये दो चिक्स है तो ये टोटल तीन चिक्स निकले थे तो दो चिक्स मैंने उठा ले गया था एक चिक्स ये खुद पाल राधा पी है तो अभी यह इतने बड़े हो गए और इनके इतने बड़े होने तक का जो मुझे हैंड फीडिंग पड़ा है वो लगबग मुझे 700 ग्राम की आसपास हैंड फीडिंग लगा है और यह दोनों बड़े हो गए हैं अगर आडियली मैं मान के चलूं की complete हैंड फीडिंग में जो ह करते हो कि इतना खर्चा आया होगा और साथ में नियोप्टाइन जो कि आप जानते हो डाइजेसिंग सिस्टम के लिए अच्छी होती है वह यूज की थी और अभी यह प्रॉपर सेल्फ हैं और प्रॉपर हेंड टेम हैं और ऐसा कोई मसला नहीं है अभी इसी के बाद इनकी हेल्दी और एक्टिव है यह काफी सरारती भी है और बाकी यह फ्लाइंग अगेरा करना बिलकुल सुरू कर दिया है और यह काफी सरारती है तो यह दो चिक्स निकलें एक यह फॉन पाइड निकलेगा क्योंकि यह आप हेट पे चेक कर सकते हैं तो यह फॉन पाइड निकले यहीं पे छोड़ देंगे और दो टाइम जो सुबा और साम की हैंड फिडिंग करानी रहती है वो कराएंगे साथ में कुछ सॉप फूर्ड वगएरा देना स्टार्ट करेंगे ताकि बर्ड जो है सॉप फूर्ड वगएरा खाना सुरू करें जिससे जल्दी से ये सेल्फ फीड हो जाएं तो यहीं छोटी सी वीडियो थी उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी और मैं आपको पास से लुक दिखा देता हूँ बर्ड का और बिल्कुल हेल्दी और एक्टिव है प्रॉपर जो है ये कवर्ड हो चुके हैं और इसका भी देख तो यही थी छोटी सी वीडियो मित करता हूँ वीडियो पसंद आई वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और आपके प्यार और सपोर्ट की काफी जादा दरूरत है और जल्दी जल अपने चैनल पर 20 सब्सक्राइबर कंप्लीट करवा तो ओके फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नए वीडियो और टॉपक के साथ तब तक के लिए बाब बाई फ्रेंड्स